हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं सब मजे में होंगे। मैं हूं आकाश और आप देख रहे हैं Bhardwaj views, only knowledge, facts and news.
तो गाइज, इन दिनों एक सवाल किया जा रहा है कि क्या हर साल की तरह इस बार भी श्रावण मास की कांवड़ यात्रा का आयोजन होगा या नहीं। जैसा कि आपको पता ही है कि लॉकडाउन के चलते सभी तरीके की धार्मिक गतिविधियों पर केंद्र और राज्य सरकारों ने रोक लगा दी थी और अब जबकि अनलॉक वन के तहत मंदिर और अन्य धार्मिक स्थलों को खोलने की अनुमति सरकार की तरफ से दे दी गई है, तो ऐसे में ये सवाल किया जा रहा है कि क्या उत्तर Bharat, specially west UP, Delhi, Haryana और आसपास के इलाकों में जहां सावन महीने की कांवड़ यात्रा का विशेष महत्व है, यहाँ ये कांवड़ यात्रा आयोजित होगी या नहीं। तो दोस्तों, अभी आधिकारिक रूप से तो कोई भी घोषणा नहीं की गई है, लेकिन कुछ सूत्र ये बता रहे हैं कि क्योंकि अब सावन महीने में एक महीने से भी कम का समय बचा है और श्रावणीय शिवरात्रि 19 जुलाई को है, जो कि कांवड़ यात्रा का आखिरी दिन होता है, तो ऐसे में प्रशासन की तरफ से ना तो कोई तैयारी की जा रही है और ना ही अब तक कोई गाइडलाइन जारी की गई है। और देश में अब भी कई हिस्सों में, स्पेशली दिल्ली एनसीआर में कोविड नाइन्टीन मरीजों की संख्या भी लगातार बढ़ रही है, तो ऐसे में ये माना जा रहा है कि kawad yatra 2020 का आयोजन लगभग नामुमकिन है, बेहद मुश्किल है। ऐसी स्थिति बन रही है कि कांवड़ यात्रा का आयोजन तो होना बेहद मुश्किल है ही, अब क्योंकि संक्रमण का खतरा भी कांवड़ यात्रा के दौरान अपने चरम पर हो सकता है और पुलिस व्यवस्था की भी अतिरिक्त जरूरत प्रशासन को चाहिएगी, तो ऐसे में जहां प्रशासन को सामने से ही कोविड नाइन्टीन से जुड़ी चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है, तो ऐसे में अगर कांवड़ यात्रा का आयोजन किया जाएगा तो उसके मद्देनजर रखते हुए अतिरिक्त सुरक्षा व्यवस्था पुलिस को करनी होगी। तो जिस हिसाब से ये माना जा रहा है कि इस साल कांवड़ यात्रा का आयोजन होना लगभग नामुमकिन है। अब सभी कुछ भगवान भोलेनाथ की मर्जी पर निर्भर करता है। तो दोस्तों, हम तो यही चाहेंगे कि कांवड़ यात्रा हर साल की तरह आयोजित हो, लेकिन इस शर्त पर कि देश से अगर कोरोना वायरस पूरी तरह से खत्म हो जाए तब, और संक्रमण का खतरा बिल्कुल खत्म हो जाए तब। बाकी ईश्वर ने चाहा और सभी हष्टपुष्ट रहे तो अगले साल ये कांवड़ यात्रा उसी श्रद्धा के साथ कर ली जाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और Bhardwaj Views जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही नॉलेजेबल फैक्ट्स और न्यूज वीडियोस यहाँ आती रहती हैं। अपना ख्याल रखिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye.